Hello viewers, welcome to KTXCNC मैं रमेश बोल रहा हूँ और आज आपके लिए मैंने हिंदी में frames कैसे बनाना है frame का design आए तो कैसे set करना है वो अभी आपको मैं बता रहा हूँ frame की design आपको मैंने बताने के लिए actually एक example लिए रहा हूँ मेरे पास एक frame आया हुआ है वो एक frame जो है ना 2 meter 2 meter height है and width 1 meter है वो जो है ना bend है उसका जो panel है ना wooden का panel 100 mm विड़त है हो उसमें कैसे design set कर देंगे भी देख लेंगे as usual हम तो ऐसी करते create new model लेता है 2000 by 2000 का एक create new size for model देख लिया है करने के बाद मैं अभी create rectangle में जाके width 1000 mm है and height 2000 mm है वो भी मैं enter कर दिया हूँ इसके बाद मैं create कर दिया हूँ और close कर दिया हूँ actually अभी जो है ना हमारा लेकडी का width जो है ना working area is 100 mm so इदर मैं offset vector में जाके 100 mm inverse की तरफ and offset कर दिया हूँ अभी जो है ना ऐसा चारों तरफ offset आ गया है मगर चाहिए हमें तीनों तरफ bottom की तरफ कोई भी नहीं बनाता है इसलिए मैं क्या कर रहा हूँ इसको जो है ना नीचे की तरफ निकालना चाह रहा हूँ नीचे की तरफ निकालने के लिए मैं node editing में जा रहा हूँ यह दोनों nodes को select कर रहा हूँ select करके उसको नीचे कीच दे रहा हूँ नीचे कीचने के बाद मैं Caesar लेके यह दोनों vectors को trim कर दे रहा हूँ यह दोनों vectors को trim करके मैं इधर final option है ना अलड़ी हम इससे पहले भी बात कर चुका है final कर दिया हूँ अभी देखिए सव mm का bandwidth का तीनों तरफ का panel बन गया है इसमें अभी हम design set कर देंगे इसमें हम design set करने के लिए कभी भी हर एक customer की इसाब से हम चलना पड़ेगा हम bidding रखना है bidding नहीं रखना है बुलके कोई कानू नहीं कुछ लोग bidding रख देता है कुछ लोग bidding नहीं रख देता है मैं अगर इसमें bidding रखे तो कैसे set करना है वह मैं समझाता हूँ अगर bidding नहीं है तो अभी इसको offset डालने का ज़रूत नहीं है मैं इसको जो है एक 7mm bidding देना चाहरा हूँ 7mm offset यह हो गया अंदर की तरफ 7mm का यह दोनों की बीच में मैंने bidding develop करता हूँ अभी जो है ना इसके बाद में usually क्या करता है हम नीचे एक flower part flower ways रखके इसके ऊपर एक stem एक flower एक stem एक flower एक stem ऐसा एक flower इसके बाद में यह कोने पे एक flower रख देंगे और center में भी एक flower रख देंगे तब देखने में अच्छा रहता है उसके लिए हम अभी क्या करेंगे देख लेंगे यह same इसके जैसे मैंने एक duplicate करने एक relief को मैं पहले बनवा लेता हूँ वह relief को बनवाने के लिए मैं क्या कर रहा हूँ 100 mm by 1000 mm का एक rectangular ले रहा हूँ मैं इसको भी मैंने same 7 mm offset डाल दे रहा हूँ क्याक बले तो इसको इसमे जो भी मैंने relief बनवा लेते न वह सबको इसमें रख के चला जाता हूँ इसके लिए मैंने यह बना दिया है इसमें मैं अभी पहले मेरा copies बनवा लेता हूँ इसके लिए load relief में जा रहा हूँ यह relief को मैंने उसमें edit करना चाह रहा हूँ इसको pasting में रख दिया हूँ okay कर दिया हूँ यह आ गया है मगर नहीं दिख रही है window fit रखेंगे तब दिकाई देता है और वह भी क्या है आडे में है मुझे कडे में चाहिए इधर मैंने rotate में गया हूँ और 90 degrees कर दिया हूँ यह rotate हो गया है इसके बाद में वह rectangle के अंदर इसको बिटाना है यह click कर दिया हूँ center in the model यह आ गया है देखिए अभी इसके अंदर आ गया है मगर जेगा बहुत बचा हूँ कैगोड़ तो यह 7mm है यह तो 7mm से ज्यादा बचा हूँ कभी customer लोग क्या करता है ज्यादा चोड़ दिये तो कैगों ज्यादा चोड़ दिया है बोलके बहुत थैं मगर आप जो है ना आपकी इसाब से इसको कम ज्यादा आपकी इसाब से कितने बार भी कर सकता है इसको ड्रैक करके मुझे तो अभी यह अच्छा लग रही है मैंने मेरी customer और यहने मेरी इसाब से यह अच्छा का लग रही है यह तो और एक बार भी बड़ा देता हूँ और एक 1% बड़ा देता हूँ काफी है मुझे अभी इसके बाद में मैं इसका जेड में साइज में गया हूँ यह तो 8.7 गया है ऐसा मगर मैंने इसको 8 mm में बनाना चाहरा हूँ इदर 8 mm कर दिया हूँ और इसको अपले कर दिया हूँ इसके बाद में इसको पेश्ट कर दिया हूँ हो गया विवर्स अभी इदर देखिए हमें एक रिलीफ आ गया है यह रिलीफ में ऐसी यह फ्लावर, स्टेम, फ्लावर एंड फ्लावर, एंड स्टेम मैं क्या करता हूँ इदर से इदर स्टेम तक एक यह फ्लावर एक इसके बाद में फ्लावर के साथ में स्टेम एक, ऐसा मैंने अलग अलग कर देता हूँ ऐसा मैंने अलग अलग करने के लिए मैंने पहले यह बाटम का इसको निकाल देता हूँ इसको निकालने के लिए मैंने अभी जो है ना इसको इधर से ये बागी का पूरे को जीरो कर देता हूँ जीरो कैसे करना भी अभी ट्रेनिंग ले इसमें एक लास में आ जाएगा जैसे एक्चली ये भी ग्रेश्केल व्यू में है उसको निकाल दिया हूँ मैं इधर आ गया हूँ इसको अनग्रूप ऑल कर दिया हूँ करने के बाद इसको नोड एडिटिंग पर जारा हूँ मैं नोड एडिटिंग पर जाके इधर c कट हो गया है इधर भी C cut हो गया है इसको उपर वालों को मैंने delete नहीं करना है फिर आगे भी जरूर होते है उसका ठीक हो कि अभी इस पे आ गया है आने के बाद मैंने selection टूट पे गया है जाने के बाद इसको भी merge कर देते हैं मैं जीवितिये कर हूँ बस almost आल आ गया मुझे ये पार्ट नहीं चाहिए न इसलिए मैं क्या कर रहा हूँ इसको शेप एडिटेर इससे पहले हम शेप एडिटर जो है न बीडिंग डॉलप करने के लिए यूज किये थे इसमें जो भी selection हुआ है उसे वेक्टर के अंदर जो तो रहता है यह zero कर दिये तो उसके अंदर जो भी design है वो पूरा निकल जाता है निकल गया देखिए इसके अंदर जो भी design है वो सारे design इसमें निकल जाएगा इसको मैंने वेक्टर को भी delete कर दे रहा हूँ मैरा confusion नहीं रहना के लिए इसके बाद मैं यह सारे वेक्टर को भी मैं delete कर देता हूँ delete करने के बद इधर मुझे भी इसका open vectors है इधर यह open vectors को भी मैं क्या कर देता हूँ merge कर देता हूँ इसके बाद मैं यह तोड़ा सा डाट डाट की जैसे लग रही है न यह सब जो है न यह सब जो है न यह है इसमें जो भी अभी हम delete कर दिये न उधर का जो भी impressions है यह impressions नहीं रहना चाहिए इसको भी हम delete कर देंगे इसको delete करने के लिए मैंने एक polyline ले रहा हूँ मैं इसको भी मैर्ज कर दिया हूँ इसके बाद मैं इसको भी जेरो कर दे रहा हूँ यह चोटा मोटा impressions भी सब निकल जाएगा निकल जाने के बद इसको delete कर दे रहा हूँ मैं यह वेक्टर को अभी देखिए मैंने इधर से इधर और एक पाली लेंड करेट करके पहले जोए ना इसको मैंने फ्लावर विद स्टेम इसको सेव कर दे रहा हूँ मैं इधर saved relief option यूज करके इससे पहले भी हम left rate करते समय में इसको यूज किये थे यह आ गया है मगर अभी जो है ना यह 100 mm की फ्रेम बना रही है ना इसलिए मैंने 100 mm का एक फोल्डर रख दे रहा हूँ मैं इसमें 100 mm की फोल्डर में इसके बाद में मैं अभी एक चोटी सी काम करता हूँ और एक पाली लेंड क्रियेशन ले लेता हूँ मैं अभी सिर्फ इस फ्लवर को मैंने अलग से निकाल देता हूँ इसके बाद में आर्क दोनों आर्क और दोनों पाली लेंड क्रियेट कर लिया हूँ मैं इसके बाद में एक दोनों आर्क को वो पाली लेंड के साथ में मैंने मेर्ज कर देता हूँ हो गया होने के बाद अभी देखिए मैंने अभी जीरो कर देता हूँ इसके अंदर जो भी फ्लवर है वो निकल जाएगा अभी जो है न मैंने इसको स्टेम के जैसे स्टेम इसके बाद में मुझे फ्लवर भी चाहिए न इसलिए क्या करता हूँ मैंने उसको अंडू करते रहा हूँ undo करके zero rest कर रहा हूँ zero rest जब दबाते है ना जो भी selection में है वो रहता है जो बिना selection में है वो निकल जाता है अभी flower हमें बच गया है बाकी का निकल गया है मैं इसको save relief में जाके इसको flower FL करके save कर दे रहा हूँ I see मैंने क्या कर दिया हूँ तीनो अलग-अलग models को मैंने save कर लिया हूँ इसके बाद मैं इसको close कर दे रहा हूँ और center में यह जो भी है ना यह सब को delete कर दे रहा हूँ कर एक बोलतों उससे मुझे कोई कामन का नहीं है अभी इधर जो है ना पहले मैं एक flower वास बिटा देता हूँ और तीनो कोने पे तीनो flowers डाल देता हूँ इसके लिए मैंने क्या करता हूँ पहले जो है ना load relief में जाके एक flower को ले लेता हूँ flower आ गया है flower आने के बाद मैंने इसको क्या कर रहा हूँ उपर डाल देता हूँ मगर नीचे की तरफ ज्यादा जगा दिखा रही है ना इसलिए मैं इसको क्या करता हूँ थोड़ा सा नीचे भी ला सकता हूँ आईसा arrows यूज करके आप आपकी नजर की सबसे देख सकता है नहीं है तो भी कुछ लोग जो है ना perfect बिटाना चाहता है उन लोग उनके लिए भी एक solution है हमारे पस जिस आदमी perfect बिटाना चाहता है उसके लिए ऐसा मैंने एक polyline ले लिया हूँ straight वाली polyline straight वाली polyline लेके इसको trim tool लेके trim कर दे रहा हूँ मैं ये उपर का नई चाहिए मुझे ये नीचे का नहीं चाहिए मुझे अभी मैं क्या करता हूँ इसको flower को select कर देता हूँ पहले इसके बाद मैं इस vertical line को select कर देता हूँ अभी देखिए ये tool use करके मैंने इसकी center पे बिटा देता हूँ अब ऐसी आपकी सबसे तोड़ा से बिटा सकता है इसके बाद मैं मैंने इसको paste कर दे रहा हूँ क्याक बोले तो ये जो है ना जो actual size में हमें चाहिए ना वोई size में है ये इसलिए मैं इसको ज़्यादा देखना नहीं चाह रहा हूँ paste ये भी हो गया है paste होने के बाद मुझे इधर move बोलके एक option available है ये move में क्या कर सकता है ये ही relief copy paste होके move हो जाता है मुझे जो है ना ये कोने पे और एक flower होना चाहिए इसलिए मैंने क्या कर रहा हूँ इसको इधर से इधर और एक flower ले रहा हूँ मगर ज़्यादा नहीं जा रहे है 100 mm से ज़्यादा मगर मुझे चाहिए अप्रक्समेटली फैन डेमिन तक चाहिए इसलिए मैं क्या करता हूँ इधर minus 400 रखके apply कर देता हूँ क्या कर दो क्या चाहिए यह 400 mm approximately यह उदर से हटा चुका है फिर भी क्या है तोड़ा सा और इधर उदर है ना इसलिए मैंने तोड़ा सा इसको ICM मैं अजिस्ट कर रहा हूँ मैं अजिस्ट करने के बाद यह मुझे लग रही है सही यहने आउर अगर चाहता है तो भी एरोस से आप इधर उदर हटा सकता है यह कोई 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 की चीज नहीं है इसके बाद में आप इसको पेस्ट कर दीजिए जैसे आपको अच्छा लगए एक कोने पे भी फ्लवर आ गया औ मैं जो है न अभी क्या कर रहा हूं लोड रिलिफ में जा रहा हूं मैं इससे पहले न्यू फोल्डर में मेरे पास एक फ्लवर वेज है इसको ले रहा हूं मैं पेस्टिंग ओके आ गया है यह मगर मैं क्या करना चाह रहा हूँ फिर इदर से इदर सेंटर में बीटाना चाह रहा है न इसलिए मैं क्या करता हूँ भी एक पाली लाइन, श्ट्रेट पाली लाइन, हार स्पेस, और एक आड़े में एक हर जेंटल पाली लाइन, श्ट्रेट लाइन, यह दोनों को ले लेता हूं मैं, ले लखे हैं, इसके बाद में चोड़ा है इस लिए मैं फिर सब्सक्राइब है केल में जाके इसको कम करना चाह रहा हूं मैं कम ज्यादा जितने बार भी करो जो भी करो आपकी इच्छा मुझे ऐसा लग रही है अभी अच्छा है लग रही है यानि और तोड़ा ज्यादा है इदर और तोड़ा सा कम कर देंगे 95% कर सकते हैं कि फ्लावरवाज को हम एक्त करने के बाद मैंने इस वेक्टल को यूज करके बाटम नहीं पीटा दिया हम इसको सेलेक्टyes को सेट 70 कर दिया है इत करने के बाद ज्येट रेंज कुर देखना ज़रूरी है इधर ये 67 7 अगर ऐसा नहीं रखना चाह रही है इवे छि इसके बाद मैं इसको paste कर दिया हूँ, देखिए bottom में flower वाज आ गया है, एको ने पर flower आ गया है, एधर भी flower आ गया है, अभी मैं जो है ना इसके अंदर stem flower, stem flower, इधर भी stem flower ऐसा set करते जाता हूँ, इसके लिए मैंने पहले क्या करता हूँ, इधर एक stem ले लेता हूँ, stem के FLST, इधर stem लेना पड़ेगा पहले, bottom से stem से चालो होना चाहिए ना इधर पेस्टिंग में रख दीजिये, यह इधर आ गया है, मुझे इधर चाहिए ना, इधर लेके आया हूँ, मैं इसी हाथ से, और इसको shift पकड़के इसका release frame को select करके, mix rating में जा के, ऐसा center करदीए हूँ, इसके बाद मैं इसको नीचे ले रहा हूँ, मैं इसको नीचे ले रहा हूँ, इसको नीचे लेके आके इसके अंदर रख के, मैने mode में जा कर दे चाहिए मैं मेργ का जा के, रखके इसको paste कर दे रहा हूँ अभी देखिए flower part, flower part से stem निकला है stem निकलने के बाद इधर flower and stem, flower and stem आना चाहिए इसके बाद में मैं इधर एक flower रखता हूँ इसके बाद में stem, flower, stem IC मैंने इसको उपर तक ले जाता हूँ उसके लिए फिर मैंने क्या कर रहा हूँ एक flower and stem को FLST को मैं इसमें ले रहा हूँ pasting, ok इसको मैं shift पकड़के इसका relief को select करके आडे में center में रख दे रहा हूँ मैं इसके बाद मैं इसको नीचे लाना चाहिए न इसको नीचे ला सकता है मैं computer में keyboard में down arrow मैं इसको नीचे ले रहा हूँ मैं नीचे लेने के बाद जितर तक आपको satisfy नहीं होगा तब तक इसको नीचे ले लिजे मुझे इधर satisfy हो गया है मैं इधर mode में merge है में रख के paste कर दे रहा हूँ मैं इससे पहले जोए ना सेम वैसी अभी क्या कर दिये थे flower जब paste कर रहा है तब move में जाके इसको आडे में move कर दिया है अभी इसको कडे में move कर सकता है कडे में move करते समय में एक चोटी सी ध्यान दीजिए इसका हाइट इदर दिखा रही है आपको 380 and 74 यह 380 mm इसको सीधा आप इदर 380 mm एंटर करके इसको उपर ले सकता है आ गया है फिर भी क्या तोड़ सा नीचा आए तो अच्छा रहता है ना इसलिए एक measurement tool ले लिजे measurement tool लेके इदर आप एक बार measure कर लीजिए कितने distance नीचा आना चाहिए 4mm तो ऐसे कर देना इदर minus 4 देखिए 380 minus 4 376 हम इसको उपर उठाना है पहले तो इसको paste कर दे मेर जायेस्ट देखकर paste कर दीजिए pasting होने के बाद इसको जो है ना फिर मुव में जाके इदर 376 अपले कर दीजिए फिर उपर आ गया है इसको भी देखकर आप एक बार measure highest में रखके paste कर देना इसके बाद में इदर देखिए आपको उपर तोड़ा सा बहुत कम जगा बचा हुआ है इदर इतना 380 mm है की नए एक एक बार देख लेंगा इदर फिर measurement tool ले रहा हुआ हुआ इदर से इदर 324 mm है सो इसलिए मैं क्या करता हूँ पहले जो एना इसमे 324 mm एक stem को बीटा देता हूँ stem approximately होतना ही रहेगा बिना flower का stem को बीटा देता हूँ इदर फिर मैंने load relief में जा रहा हूँ मैं load relief में जाके सिर्फ stem को ले रहा हूँ stem को ले लिया हूँ इदर से इसको select करके ID में center कर दे रहा हूँ इसके बाद मैं इसको select करके ऊपर ले रहा हूँ मैं तो पर यूज कर के ले रहा हूं है, आप आपकी सबसे कैसे भी ले सकता है, यह उपर जाना हमारा कांसेट है, यह आया है, और उपर तक भी चले गया है, और तोड़ा से खम है एरिया इसका, इसके लिए जो एनम मैंने आईसी कर देता हूं, अप्रक्समेटली एक मेजरमेंट ले लेंगे, क्या इको टेंशन हमें, मैं जर कटूले ना, इदर, यह एटम है, एक 10 mm ज्यादा कर लेंगे इसको, 10 mm ज्यादा कर लिया तो, इसी वह जाता है, इदर 326 है न, मैंने इदर क्या कर रहा हूं, 336 कर रहा हूं इसको, देखे 336 हो गया, अगर 336 होने के बाद, यह रोपर चले गया है फिर मैंने इसको नीचे ले रहा हूँ इसको लेकर size में जाके mode में जाके avoids करेट कर दे रहा हूँ मैंस के यह हो गया है बी यह होने के बाद आए जाहिए आडे में भी करने से पेले किया करता है मैंस का मünश्रूमिंट क्या है देख्त 379 mm है अभी भी में क्या करता हूँ इसको मुह में जाता हूँ इसी कोई उपर लेता हूँ और रोटेशन में जाता हूँ इसको 90 डिग्री सप्ले करता हूँ इसको आडे में कर देता हूँ आडे में कर दिया है फिर साइज में जाकर इसको जो है न इधर 370 mm कर देता हूं इसके बाद मैं इसको shift पकट के एफ लवर के relief रेन को select करके vertically central रेन कर देता हूं करने के बाद arrow use करके भी कर सकता है यानि इदर जाके move यूज करके भी कर सकता है ऐसा और भी थोड़ा जादा होना चाहिए apply कर दिया हूं मैं इसको और थोड़ा सा ये ज्यादा होने के लिए मैंने approximately दुबारा measurement कर लेंगे इसको measurement ये 20 mm कम है फिर इसमें size में गया हूं 370 के जेगा पे 395 कर दिया हूं apply फिर इसके बाद मैं इसको मैंने ये जैसे आप आपकी समझ में आयो से सरक्र कर देना कोई निक देना है ऐसे करना ऐसा नहीं करना भूलके कोई rule नहीं है इधर फिर मैं 8 mm कर दिया हूं इसको apply कर दिया हूं और paste बना पेश्ट कर दिया हूं इसको ये ऐसा डिजन पूरा मैंने set कर दिया हूं मैंने left की तरफ set कर दिया हूं right की तरफ कुछ नहीं किया हूं right की तरफ भी ये सारे करने का जुरूत नहीं है इधर हमें एक option available है relief operations में mirror relief इधर बस left में कैसे है right में वैसी होने के लिए इधर left over right बोल के एक option available है ये click कर दिया है तो जैसे आप left hand की तरफ कैसे set कर दिया है right hand की तरफ भी mirror होके same IC बैठ जाता है देखिये है ये कैसे गया है ये उपर भी देखिये है IC हम design set करना है frame का okay viewers I think you understand well अगर जो भी doubt से तो आप हमें एक किसम पर कर सकता है thank you for watching